ओम शांति, आप सबका स्वागत है। हम कल के सेशन में बहुत बिजी रहे, जिस कारण से आपका फर्स्ट अक्टूबर का जो वरदान है वो मिस आउट हो गया। आज मैं उसकी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। कल का सेशन बहुत ही सुंदर रहा। At least around thirteen participant to fourteen participants थे हमारे साथ में। बच्चों से लेकर के एल्डरली पीपल भी थे और कुछ मेरे ब्रदर्स सिस्टर्स भी थे जो कि मेरे साथ ही MEDITATION सीखते हैं और बहुत ही वंडरफुल सेशन रहा हमारा। एंड अब वो ग्रुप जो है उसको आप छोड़िएगा मत। अगर आप उस ग्रुप को नहीं ज्वाइन कर पाए किसी रीज़न से तो आप eight nine one eight five two zero seven eight seven जो कि नीचे आपको दिखाया जाएगा मैसेज, उस पर आप मुझे व्हाट्सएप करें और आपको वो लिंक मिल जाएगा जहाँ पे आप उस ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं और आप आने वाले सेशंस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये सारे सेशंस फ्री हैं और ये आपको हेल्प करते हैं सेल्फ रियलाइजेशन में और हमारे मन में कौन से वायरसेस हैं जिनको हमें डिस्ट्रॉय करना है ताकि हम financially, mentally, emotionally, spiritually, relationships wise और हेल्थ वाइज आगे बढ़ते जाएं। तो देखें, परमात्मा पिता ने कल के वरदान में जिसको हमने मिस किया था उसमें कहा गया था, परमात्मा कहते हैं नथिंगन्यू के पार्ट द्वारा हमारे सामने सिचुएशंस आती हैं, उनको नथिंगन्यू समझना है। नथिंगन्यू के पार्ट द्वारा विघ्नों को खेल समझकर पार करने वाले अनुभवी मूर्त भवा। अगर आपको पीछे डिस्टर्बेंस हो रही है, मैं आपका ध्यान वहां पे लेके नहीं जाना चाहता, लेकिन पूजाएं चल रही है, आपको भी पता है, आप अपना ध्यान पूरा फोकस करें। मैं ये जो आपके साथ वरदान शेयर कर रहा हूँ उसके ऊपर, बाकी डिस्टर्बेंस को हटा दें। ये चीज़ हम फर्स्ट स्टेप सीखते हैं MEDITATION में भी। तो परमात्मा कहते हैं कि विघ्नों को देखकर घबराओ नहीं, मूर्ति बन रहे हो तो कुछ हैमर हथौड़े तो लगेंगे ही। ये आप भी जानते हैं, मूर्ति को आजकल हो सकता है मशीन में बनाया जाए, लेकिन पहले के ज़माने में एक मार्तोल लेते थे, मतलब कि हैमर, और एक चिजल लेते थे जिसके उसको छेनी लेते थे, उसको ठोका जाता था, तब जाकर के मूर्ति बनती थी पत्थर से। आप भी, आपकी पर्सनालिटी जो है उसी तरीके से बनेगी। आप लाइफ में जितनी गलतियां करेंगे, जितने एक्सपीरियंसेस लेंगे और जितने ही धोखे खाएंगे लाइफ में, उतने आप और समझदार होते जाएंगे कि आप चूज कर पाएंगे, आपकी बुद्धि और तीखी होती जाएगी। हम चाहते हैं कि हमारी बुद्धि तीखी हो, हमारा निर्णय शक्ति और परखने की शक्ति और परफेक्ट होती जाए। तो परमात्मा कहते हैं हैमर से ही तो ठोक ठोक कर ठीक करते हैं, है ना। मूर्ति में कहीं अगर थोड़ा हाथ कहीं से ज्यादा बड़ा हो गया तो यहाँ पे चिजल कर देंगे उस चीज को, तो ठोकना तो पड़ता है ना। उसी तरीके से हमारी पर्सनालिटी भी कैसी होती है, ठोक ठोक करके हमारी पर्सनालिटी अच्छी बनती है। वो हमें लोगों के थपेड़े, लोगों का जो हमारे साथ में ट्रस्ट की प्रॉब्लम्स, कहीं धन लगाया वो चला गया, किसी पे भरोसा किया वो उसने छोड़ दिया, किसी का रिलेशनशिप बनाया उसने धोखा दे दिया, ये सारी चीज़ें हमें सिखाती हैं। तो घबराना नहीं है। तो जितना आगे बढ़ेंगे उतना तूफान ज़्यादा क्रॉस करने पड़ेंगे। सिंपल सी बात है, इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। लेकिन आपके लिए ये तूफान तोहफा है।
या तो तूफान या तो गिफ्ट। तोहफा मतलब गिफ्ट। तोहफा समझ के चलेंगे तो आपका एटीट्यूड चेंज होगा, एटीट्यूड चेंज होगा तो आप आगे बढ़ पाएंगे, नहीं तो फिर आप क्या करेंगे, कोसेंगे दुनिया को। दुनिया बड़ी गंदी है, क्या कर सकते हैं, अच्छा नहीं है, इंसान ही बड़े गंदे हैं, किसी पे भरोसा नहीं कर सकते हैं, अरे इनके साथ नहीं करना है। लोग कहते हैं कि इस तरीके से सोचना पड़ता है और अपने को सेफ रखो, लेकिन परमात्मा कहते हैं इससे आपकी तबीयत भी खराब होगी, आपकी वृत्ति भी खराब होगी, आपके अंदर इम्प्योरिटी भी आएगी और आपकी सेहत खराब होने से आपको प्रॉब्लम पड़ेगी। आप हर चीज़ को गेम समझो, किसी की पर्सनालिटी को भी गेम समझो, किसी के व्यवहार को भी गेम समझो और उसको गेम की तरह, तूफान को गेम की तरह, तोहफे की तरह आगे लेते चलो। उसके लिए विजडम चाहिए, विवेक चाहिए। परमात्मा फिर कहते हैं अनुभवी, परमात्मा फिर कहते हैं अनुभवी बनने के के इसलिए ये नहीं सोचो कि क्या सब विघ्नों के अनुभव मेरे पास ही आने हैं, क्या मुझे ही फेस करना है, मेरे साथ ही प्रॉब्लम आनी, चाहे रिलेशनशिप की प्रॉब्लम हो, चाहे सेहत की प्रॉब्लम हो, चाहे फाइनेंशियल, मेरे घर में ही प्रॉब्लम आनी थी, मेरे साथ ही प्रॉब्लम आनी थी, मेरे रिश्तेदारों को ही प्रॉब्लम आनी थी। सबके सब वाइज बन रहे हैं, सबके सब सत्य की तरफ चल पड़े हैं। ये कदम है आगे बढ़ने के। वेलकम करो, परमात्मा कहते हैं, बड़ा अच्छा वर्ड यूज किया परमात्मा ने, वेलकम करो, आओ और प्रॉब्लम्स आओ, और सीखें और समझें और वाइज बने। नथिंग नथिंगन्यु का पाठ पक्का हो तो ये विघ्न खेल लगेंगे, क्योंकि कोई बड़ी बात नहीं, पहले भी आए थे। अब ये पहले कैसे आए थे? पहले पहले पिछले साइकिल में, जब हम पिछले साइकिल में धरती पर आए थे तब भी आए थे। इसका राज समझने के लिए ब्रह्मा कुमारीज में आए और उसको गहराई से समझें कि पहले भी आए थे ये और सेम वही रिपीट हो रहा है, नाटक वही रिपीट हो रहा है। जैसे एक मूवी को आप देखते हैं एक बार, दूसरी बार देखते हैं, सेम रिपीट, आपको पता होता है ना क्या होने वाला है। सेम चीज यहाँ पर है। ये राज समझना बहुत जरूरी है, तब जाके आपके मन में बैलेंस रहेगा। इसके साथ ओम शांति।